अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है फ़िज़ा अब्दुल मनान। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। Gohar Publishers में अब सबको खुश आमदीद। हमारा मोटो है redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning और हमारी किताब का नाम है Gohar Grace Urdu Nursery four plus. अब हम बढ़ते हैं अपनी लिखाई की मश्क की तरफ। लिखाई की मश्क में सबसे पहले हम करेंगे से पर पेंसिल फेरें और ख़ुद लिखें, लेकिन कुछ हदायत हैं उस्ताज़ा के लिए जो हैं सरगर्मियाँ हल करने में बच्चों की रहनुमाई करें। जी बच्चों, सबसे पहले हम लिखेंगे से को नुक्तों की मदद से। पहले नुक्ते को मिलाएंगे दूसरे के साथ और लेकर आएंगे आखिरी नुक्ते तक, पहला नुक्ता, दूसरा और तीसरा। इसके बाद हम से को दोबारा से एक पहले नुक्ते से मिलाएंगे और लेकर आएंगे आखिरी नुक्ते तक, एक नुक्ता, दो नुक्ते और तीन नुक्ता। इस तरह से हमारा ये से हुआ मुकम्मल। से के बाद हम लिखेंगे से की इब्तदाई शक्ल या फिर से की छोटी शक्ल भी कहा जा सकता है। पहले नुक्ते को मिलाएंगे दूसरे के साथ और इसको लेकर आएंगे आखिर तक और तीन, एक नुक्ता, दो और तीन नुक्ते लगा के से की इब्तदाई शक्ल हो जाएगी मुकम्मल। एक बार फिर से लिखते हैं, पहले नुक्ते को दूसरे के साथ, फिर आखिर तक और एक, दो और तीन नुक्ते से के सर के ऊपर और ये हो जाएगी से की इब्तदाई शक्ल मुकम्मल। अब हम लिखेंगे पेंसिल की मदद से बिना नुक्तों से से की इब्तदाई शक्ल को नुक्ते से शुरू करेंगे। सीधी लाइन, सोई हुई लाइन और इसके नीचे सर के ऊपर आ जाएंगे तीन नुक्ते। एक बार फिर से लिखते हैं, सीधी लाइन, सोई हुई लाइन, एक नुक्ता, दो नुक्ता और इसके दरमियान में एक नुक्ता और ये हो जाएगा हमारा से मुकम्मल। बाकी की सरगर्मी किसी बड़े की रहनुमाई के साथ मुकम्मल करें। दूसरी सरगर्मी में हमारे पास मौजूद है मिसाल के मुताबिक तस्वीर को लफ्ज़ से मिलाएं। हमें क्या करना होगा, जो तस्वीरें उनको लफ्ज़ से मिलाना होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं सुलस जो है वो अपने साथ, अपने लफ्ज़ के साथ मिला हुआ है। यहाँ पे हमारे पास मौजूद है से अलिसा बे ते बत साबत, यहाँ फिर सा ब त साबत। तो साबित क्या है हमारे पास, अंडा, तो हम इसको मिला देंगे अंडे के साथ। यहाँ पे हमारे पास मौजूद है से मीम रे समर, यहाँ फिर आवाज़ों की मदद से पढ़ेंगे आप तो स, म, र, समर। तो समर क्या होते हैं, बहुत सारे फल जब एक जगह इकट्ठे होते हैं तो वो होते हैं समर। इस तरह से हमारी सरगर्मी नंबर दो होती है मुकम्मल। सरगर्मी नंबर तीन में हमारे पास मौजूद है मिसाल के मुताबिक हर तस्वीर के नीचे दिए गए नाम के हरूफ अलग अलग करें। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे मौजूद है समर, तो हमने देखना है ये है से की छोटी शक्ल, मीम की छोटी शक्ल और इसको मिला दिया गया है रे के साथ। रे को मुकम्मल ही लिखेंगे क्योंकि रे की शक्ल नहीं होती। ये देखें से मीम रे समर। अब हम लिखेंगे सुलस को और वह कैसे लिखेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे जी यहाँ पे हमारे पास मौजूद है से की छोटी शक्ल और लाम की छोटी शक्ल और उसके बाद मौजूद है से। अब हम लिखेंगे से को।
इस तरह से इसके ऊपर आएंगे तीन नुक्ते, डैश लगाएंगे, लाम की पूरी शक्ल लिखेंगे, फिर से डैश लगाएंगे और आखिर में लिख देंगे से को मुकम्मल, से ल सुलस। इस तरह से हमारा सुलस हो जाएगा मुकम्मल। आखिर में हमारे पास मौजूद है साबत, यानी से की छोटी शक्ल और अलिफ़। अलिफ़ को पूरा ही लिखेंगे क्योंकि अलिफ़ की छोटी शक्ल नहीं होती। से तीन नुक्ते, डैश अलिफ डैश, ये है हमारे पास बे की इब्तदाई शक्ल या फिर बे की छोटी शक्ल, बे डैश और ते को हम पूरा लिख देंगे इस तरह से, ते सा आ ब त साबत। सफ़ा नंबर सत्रह पे हमारे पास जो से की सरगर्मियाँ थी, उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आ गई होंगी। किसी बड़े की मदद के साथ इसको दोहराते रहें ताकि रवानी बनी रहे। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।